पारशिवनी शिवाजी चौक पर बुधवार की रात दर्दनाक घटना हुई है, जिससे नागरिकों ने रास्ता जाम किया। अधिकारियों पर भी मामला दर्ज करने की बात कही, साथ ही गतिरोधक लगाने की मांग की गई। लोगों ने रास्ता जाम करने से दोनों ओर वाहन रुकने से वाहनों की लंबी कतारें लगी है। पारशिवनी शहर के शिवाजी चौक पर बुधवार की रात दर्दनाक घटना हुई। पारशिवनी शहर के शिवाजी चौक से तीन युवक खाना खाकर मोटरसाइकिल बस्ताना की ओर से शिवाजी चौक होते हुए शहर की ओर आ रहे थे। उसी बीच सामने रामटेक रोड शिवाजी चौक से गुजरती ट्रैवल बस से तीनों युवक जा भिड़े, जिसमें प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि मोटरसाइकिल के पुर्जे पुर्जे हवा में बिखर गए और वही तीनों युवक बस की चपेट में आने से गंभीर रूप से घायल हुए। तुरंत इस घटना की जानकारी पारशिवनी पुलिस विभाग को दी गई। तुरंत पुलिस घटनास्थल पर आकर घायलों को ग्रामीण अस्पताल में ले गई। घायल युवकों को nagpur से ले जाते समय दो युवकों की मौत हो गई तो एक युवक मौत से अस्पताल में लड़ रहा है, जिसके गंभीर हालात होने की जानकारी प्राप्त हुई है। वही घटना की खबर जैसे ही शहर में फैली, लोगों में प्रशासन के खिलाफ आक्रोश दिखा। वहीं गुरुवार की सुबह से ही लोग घटनास्थल की ओर आते हुए प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी करते हुए दिखे। साथ ही अधिकारियों के लापरवाही के चलते यह भीषण घटना में युवकों को जान गंवानी पड़ी, ऐसा भी यहाँ के लोगों का कहना है। सुबह से ही शिवाजी चौक पर लोगों की भीड़ जुटने से वहां पर जमघट जमा होकर बीच रास्ते में ही लोगों ने धरना दिया, जिस वजह से दोनों तरफ से वाहनों की ट्रैफिक जाम हो गई है और शिवाजी चौक से दो किलोमीटर लंबी वाहनों की कतारें लगी है, जिसमें ट्रक, छोटे बड़े वाहन आगे नहीं जा पा रहे हैं। हालात को देखते हुए पारशिवनी पुलिस विभाग ने रामटेक, देवलापार, कन्हान से पुलिस बल भी बुलाया, जो किसी भी आपातकालीन स्थिति से निपटा जा सकता है। सुबह से दोपहर तीन बजे तक आंदोलनकारी डटे रहे। वहीं संबंधित अधिकारियों ने यहां पर छोटे गतिरोधक लगाने की बात कबूल की। वहीं यहां पर हाईमास्क लाइट शुरू करने का भरोसा भी दिया। यह काम शुरू करने का कबूल करते ही आंदोलनकारियों का गुस्सा शांत हुआ और आंदोलन समाप्त किया गया।